हेलो प्रेंट्स आज मैंने ये देखी थांपोस, टेवल में कुछ भी बना कह सकते हैं इसको बना कर रेडी किया है इसमें मैंने चार कटर एक दो तीन चार और बीच में ये दो पतियां मैंने रेड और यलो से बनाई हैं इसमें पिंक और वाइट बनाई हैं आठ पतियों का ये हमारा मैट बना है बड़ी परात के लिए बड़े साइज का का ये मैंने इसको बनाया है ये मैंने 60 फंदो का बनाया है साइज फंदे से फिक हम कितने भी बड़ी परातों इसको हम डख सकते हैं ये मेरा इसमें एक दोड यहां पर ये जोड आया है बाकि ये इसको फिर मैंने कैसे बनाया है अभी हम बनाना शुरू करेंगे ये मेरा साट फंदो का है, साट फंदो में बनाऊंगी तो मेरी सलाई बहुतलंडी हो जाएगी तो मैं इसलिए आपको तिस फंदो में बनाना सिखाओंगी तो आप उसी इसाफ से उनी फंदो को डबल कर सकते हैं अब हमारे जो शुरू की फट्टी होगी और ये लास्ट के फंदे होंगे ये दोनों सेम बराबर होंगे यानि 20 फंदों का मैंने इसमें से ये रखा है 20 फंदों का ये रखे हैं 20-20 फंदे तो ये हैं और 10-10 फंदे हमारे ये हैं च्यार कलर हैं तो बीच के ये दोनों कलर बराबर होंगे और ये और ये शुरू का और लास्ट का बराबर होगा चाहे हम कितने भी फंदों का बना ले चैलिस फंदों का बनाएं पचास फंदों का बनाएं बनाना टू के मल्टिपल से है लेकिन ये दोनों फंदे एक बराबर होंगे हमने डालने हंगे शुरू में हम वहीं फंडे उस से एक्स्ट्रा दो फंडे हमने और रखने होंगे वह हैं तो मैंने यह बीस यह रखे हैं 20 फंडे मेरे यह हैं 40-10 यह 50 और 60 दो फंडे एक्स्ट्रा तो इसी तरह मैं अब ये तीस फंडों से आपको बनाना सिखाती हूं मैंने इसको कैसे बनाया है अब इन फंडे डाल लेते हैं सबसे पहले हम कैसे भी किसी भी तरीके से हम इसमें फंडे डाल सकते हैं कि इस तरह करते हम इसमें 30 वंडें डाल लेंगे 15 कि कि उडिकिखी हमारे पास 25 तरह आप ये फूर्ल से भी और एक यहलो कलर से वेट मैंने बीची में जाल या बनाया है कि पांस कि भूल है बूल हम हमम बरनाब Χ कोई मोटी या पक्तनी वाली आंयने एक साइज की उलेनी है नहीं तो हमारे ये शेप में फरका जाएगा तो अब ये देखिए इसको हमने 30 फंदे मैंने इसमें डाल लिए 30 फंदे डालने के बाद अब ये हमारी उल्टी साइड है उल्टी साइड हम इसे समझेंगे उल्टी साइड से पहली सलाई से ही हम इसमें डिजाइन हमारा शुरू हो जाएगा पहले सलाई में हमने 10 फंदे 3, 6 और 4, 10 पिंक कलर से 10 फंदे बना लिए अब हम यहां पर बाइट कलर लगा लेते हैं दूसरा कलर जोड देते हैं एक, दो, ती, चार यह हमने 4 फंदे बीच में यह बाड़े पहले यह बनाया फिर इसके बाद यह इस तरह चार कलर बनाएगे तो फस्क में 10 फंदे, फिर 4 फंदे बीच के दोनस जो होंगे वो हमारे बराबर कलर चलेंगे फंदे होंगे और आज़ पास वाले बराबर चलेंगे और यह जो बीच के जो चार-चार फंदे कर रही हों यह गटे बढ़ेंगे नहीं यह हमेशार शुगु से लेकर आफ की तक चार चार ही चलेंगे और आगे और पीछे के जो दलदस फंदे हैं वो गच्टे बढ़ते रहेंगे चार ही हमने तीसरे कलर से बना लिए अब हमारा फोर्थ कलर अब हमारे फोर्थ कलर कोट कलर से देखिए मैंने ये बनाया कोट कलर से एक दो भागे को इस तरह लपेटा देटा देटे से ले जाएंगे टीन च्यार पाँच छे साथ आठ नुवद अब देखिए दस खंदे ये होगे, दस ये होगे, चार चार ये होगे दस और दस-बीस और आठ अठा येस, तीस हंदे मैंने डाले थे दो फंदे हमारे अब यहां पर बते गे हैं इन्हें हम ऐसे ही छोड़ देंगे और यहीं से सलाई को टर्ण कर जाएंगे अब यह आगी हमारी राइक साइट वो थी रॉंग साइट यहां पर हम इन फंदों को बना लेंगे जो जैसे दिख रहे हैं उन्हें हम उल्टा उल्टा बना लेंगे दस हैं यह दस के दस बना लिए अब इस दागे को पीछे करेंगे अब हमारा ब्लू वाला दागा है ब्लू वाले इस दागे को तो नीचे कर देंगे और blue हले को इससे cross करते हुए हम लाएंगे और आगे बनाएंगे च्यार हंदे blue color से बना लेंगे blue color को बनाने के बाद आगे को पीछे करेंगे अब white color बनाना है इसको भी cross करते हुए ये तो उपर हैगा इसको इसके नीचे से cross करते आगे लाएंगे और बनाएंगे, एक, दो, तीर, च्यार, दस फंदे हैं, इन दस फंदों को बना लेंगे, इस तरही राइट साइड की सलाई हमारी पूरी रोकती है, लास्ट के फंदे को देखे, लास्ट के फंदे को हमेशा सिधा बनाएंगे, अब हम उल्टी सलाई में आ जाते हैं, उल्टी सलाई में पहले फंदे को हम उतार लेंगे, इसको हमने बुनाना नहीं है, बुनाएंगे तो हमारी चैन नहीं बनेगी, तो अब यहां दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो फंदे बनाएंगे, एक फंदे को हम वाइट को वाइट बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार, चार वाइट बना लेंगे, अब यह एक यह वाइट वाइट वाला इसको ब्लू बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार, यह वाले हमेशा हमारे यह बीच के यह वाइट और बलैक जो दस-दस पंदे हैं, इसमें चार-चार पंदे हैं, यह हमेशा यही र रहेंगे और इसके बाद यहां नो थे तो इधर भी अब इधर नो होंगे तो इधर भी हम नो ही बनाएंगे च्यार पाँच छे साथ आठ नो पहले हमने दो फंदे यह चोड़े थे अब दो फंदे और छोड़ देगी अब आ जाते हम अपनी राइट साइड हमें राइट नोफंदो को बना लेंगे उसके बाद ये ये ब्लू वाले हैं ब्लू को बना लेंगे दागे को पीछे करेंगे ब्लू फंदे बना लिए दागे को इसको अमेशा उसको दबाते हुए और जब दागे को आगे लाना है क्रोस करते हुए ये देखी इसको करेंगे और इसके उपर से इसको ले के आएगे अब वाइट वाले को लिए आएगे वाइट चार राइट साइड में हमें कुछ नहीं करना राइट साइड में हमेशा जैसे फंदे जो है वो वैसे ही वैसे बनाने हैं अब ये लास्ट के ये नो फंदे हैं नो फंदों को बना लेंगे चे, साथ, आठ, लास्ट का फंदा सीधा चार सलाईया इस तरह हमारी बन गई अब ये फिर अब यहां पर एक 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 फंदे को हमेशा इदर से गटाते चले जाएंगे पीछे से दो फंदे चोड़ेंगे अब यह हम ने आठ बनाए है, आठ फंदे हैं, अब उइट के चार फिर बना लेंगे अब यह शुड़ू के फंदे लास्ट के फंदे तो कम होते रहेंगे पिर जब इदर मोड़ेंगे तो यह बढ़ते रहेंगे लेकिन यह बीच वाले उतने ही रहेंगे च्यार वाइट, च्यार ब्ल्यू कलर से और आठ फंदे अब हमारे ये एक, दो, तीन, च्यार, पांच, छे, साथ, आठ पहले दो फंदे चोड़े ते फिर दो फंदे चोड़ दी अब कि ये दो फंदे चोड़ेगे इसी तरह गटाते गटाते हम यहाँ पर सिरफ दो फंदे रखेंगे बाकि सारे फंदों को गटाते जाएगे तो मैं ये गटा लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ अब यह यहाँ पर बच गए हमारे तीन पंदे बस्ट पंदे को उतारेंगे तो अब रहेंगे दो दो यह हैं च्यार वाइट से चार बिल्यू कलर से और इधर दो हैं तो इधर भी हमारे यह दो बचेंगे दो पंदे, यही से सलाई को टर्ण कर जाएंगे दो यह, च्यार ब्लीू कलर से च्यार वाइट कलर से बीच वाले मैंने आपको पहले बिताएं बीच वाले हमारे ऐसे कैसे रहेंगे शुरू की और लास्त के पंदे गटते बल पे रहेंगे अब यह दो रहेंगे बनाने के बाद अब आते हम यहां से थोड़ा सा वह हमारा चेंज हो जाएगा दो तो यह है अब इस में से हम बढ़ाते जाएगे तीन हो जाएगे अब हम पहले इधर सरक रहे थे अब इस उल्टी साइट बढ़ाते जाएगे फंदो को तीन चार यह भी चार एक दो यह तीन है एक इस में से ले लेंगे चार अब यह एक तो यह बच रहा है और दो फंदे हम और ले लेंगे दो में से एक बच गया था तो दो और लेंगे तीन फंदे होगे जैसे तीन इधर हुए हैं तीन इधर हुए है सलाई को यहीं से फिर टन कर जाएंगे एक दो तीन तीन ही ब्ल्यू किलर से एक चार तो चार ही जाद चार यह भी चार यह तीन एक दो तीन अब इदर से फिर अब यहां तीन है अब हम बढ़ाएंगे तो चार बना लेगे एक दो तीन तो यह है एक फंदा वाइट वाला और बना लेगे चार हो गए वाइट चार के चार एक दो तीन चार ब्ल्यू वाले चार के चार एक, दो, तिन, चार फिर यह भी चार हो जाएंगे एक, दो तो यह होगे अर अब हम इन दो फंदों को और लेंगे लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा गाप दिख रहा है तो यहाँ पर से हमें इस पंदे को उटायेंगे ये दो का एक कर लेंगे और ये दोनों फंदों को बना लिए चार होगे बापीस फिर ही टन कर जाएंगे इस तरह इस खलाई को बनाते हुए यहाँ पर जैसे हमारे पहले याद दस फंदे थे और इधर भी दस थे बने रे बनाते हम यहाँ पर दस फंदों को ले आएंगे यह चार हमारे बीच के चार चार ही रहेंगे तो इस तरह मैं इसको बना कर कंप्लेट कर लेती अब यह देखिए यहाँ पर दस फंदे होगे एक, दो, तीन, चार, पांच यहाँ पर दस फंदे हमारे इधर हो जाएंगे इल्टी सलाई है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ और इधर से यह गैप होता है इसलिए हम यहाँ से एक फंदा उठा कर और इसका दो का एक कर लेंगे नो और यह दस फंदे होगे अब यहाँ से हम इस कूल्टी सलाई को पूरी को बना लेंगे है यह हमारी एक डिजाइन की लास्ट सलाई है यह दस फंदे जो शुरू में हमने किये थे वो ही दस फंदे यह हैं अब हमारा है ब्लू कलर ब्लू कलर से च्यार पंदे जो हमने फंद सलाई में डाले था सेम वही हमारा आ रहा है उसके बाद च्यार वाइट के पंदे और दस फंदे पर यह हमारे डिबी यहां पर खतम हो गई एक बन पूरी बन कर तयार हो चुकी है पिछे की तरफ देखिए इसमें कोई हमारे जोड नहीं दिखाई देता कुछ नहीं पता चलता पिछे से भी इतना अच्छा लगता है यह ऐसे ही इसमें देखिए पिछे से देखिए यह हमारा पिछे से अब हम नए डिबी शुरू करेंगे तो नए डिबी कैसे शुरू करेंगे यह एक बार फिर में बता देती हूँ क्योंकि अभी हमारे यह पिछे के दो फंदे रह रही है अब हम, यह जो हमारा शुरू का कलर है, इसी से ही हम पूरी सलाई को बनाएंगे, यह देखिए, इसी से हम, यह दस फंदे ही हैं, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, और अब हम यह मारे पास यह जो दो फंदे हमने नहीं बनाए थे, वो भी हम बना लेंगे, एक और यह दो, अब सीधी सलाई, राइट साइड से हम पूरी सलाई को इसको बना लेंगे, और उसके बाद जैसे हमने इहाँ पर शुरू किया था, दस पंदे हैं यह, चार पंदे यह, चार पंदे बनीओ को और दस पंदे यह, दो फंदो को छोड़ देंगे, इस तरह हम इसको बनाएंगे, अब यह यह वाली, यह जो एक सलाई मीच में डालते हैं, वो है यह, अब इसके बाद हम यहां से हमारी नई डिपी शुरू हो जा नो, दस, दस पंदे यह बना लिए, अब उसके बाद चार वाइट के, एक, दो, तीन, चार, अब चार यह, ब्यू कलर से, एक, दो, तीन, चार, दस पंदे हमारे इस से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, और अभी दो फंदो को छोड़ देंगे, हैंसे सलाई को टर्ण कर जाएंगे, इस तरह जैसे हमने शुरू में बनाने शुरू गे थी, इसी तरह हमारी सारी डिपियां बनते चली जाएंगी, लास्ट में हम यहां पर यह देखिए, मेरा यह जोड आया हुआ है, तो इस अभी कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज मेरे चैनल को स्पोर्ट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर भी करें, तो मेरी नेक्स्ट वीडियो तक, बाबाए